हनी बैजर भूक लगने पर जहरीले सापों से लेकर बिच्छू तक सब खा जाता है इस छोटे से हनी बैजर का पसंदीदा खाना शहद है पर मधुमक्षी तो अपने छट्टे के आसपास किसी को देखते ही उस पर हमला कर देती है लेकिन जब हनी बैजर इनके छट्टे से शहद खाता है तो मधुमक्षी इस पर हमला क्यों नहीं करती दरसल हनी बैजर की स्किन काफी मोटी होती है जो इसे मधुमक्षी के डंक से तो बचा लेती है लेकिन इसका फेस नहीं बच पाता और जब मधुमक्यां इस पर डंक मारती है तो इसे भी हमारे जैसा ही दर्द होता है लेकिन हनी वेजर के पास समय ही नहीं होता कि ओ दर्द पर ध्यान दे